Hi everyone, welcome back to my channel. If you are new to my channel, make sure you are subscribed to my channel. तो आज हम करने जा रहे हैं क्लास टेंथ का मैथ्स का चैप्टर chapter 6 की सेकंड exercise 6.2 का third question. So let's get started. देखो क्वेश्चन हमें क्या कहता है कि एक फिगर दी हुई है हमारे पास, ये जो फिगर दी हुई है ये, इसमें जो एल एम है, L M is parallel to C B और L M is also parallel to C D, ये दिए हुए हैं हमें, ठीक है। और प्रूव क्या करना है हमें, प्रूव जो हमें दिया हुआ है प्रूव करना है ए एम बाय में ए बी है और ए एन बाय में ए डी है। देखो अब ध्यान से देखो जो जो गिवन है क्या सेटिस्फाई कर रहे हैं। देखो एल एम, एल एम कहाँ है, ये रहा एल एम, ठीक है। ये एल एम सी बी के पैरेलल है, ये जो लाइन है ये इसके पैरेलल है और ये जो लाइन है ये इसके पैरेलल है, ये हमें बोला गया है। और हमें बताना है कि जो ए एम है इसका रेशियो, इसका और इसका रेशियो, इसका और इसका रेशियो एक दूसरे के इक्वल है, ठीक है। देखो समझ आ गया होगा, मैं दोबारा से एक नया डायग्राम बना के बता देती हूँ जिसमें अच्छे से समझ आए। देखो बोला क्या हुआ हमें, एक ऐसे एक डायग्राम दिया हुआ है, ये ऐसे थोड़ा अच्छे से बना देती हूँ भाई, बन नहीं रहा, टेढ़े मेढ़े डायग्राम दे देते हैं, क्वेश्चन तो टेढ़े मेढ़े देते ही हैं, डायग्राम साथ में कम से कम डायग्राम तो ढंग के दे दो ना भाई। ये देखो बन गया। अब क्या बोला हुआ है हमें कि ये देखो ये भी है एल एम, पहले नेमिंग कर लेते हैं। देखो ये है ए बी सी और ये है डी, यहाँ पे हमारे पास शायद एल है, एम एल एन, एम यहाँ पे एल और एन। ये बोला गया है कि जो ये लाइन है, ये वाली लाइन, देखो मैं दूसरे कलर से बता देती हूँ हाईलाइट करके ताकि आपको पता चल जाए कि जो ये लाइन है, ये वाली एल एम, ये इस लाइन के पैरेलल है, देखिए यहाँ पे ये है, और जो ये लाइन है एल एन वो इस लाइन के पैरेलल है सी डी के। तो हमें प्रूफ क्या करना है कि जो ये है इन इस, इस लाइन का रेशियो इस लाइन के रेशियो के इक्वल है। तो देखो ए एम बाय में एम भी हो गया इस लाइन का, देखो इस लाइन का, और इस लाइन का क्या हो जाएगा? ए एन बाय में एन डी। यही हमें प्रूव करना है, तो ये हमें प्रूव करना है एक दूसरे के इक्वल है। देखो अब कैसे होगा, क्वेश्चन सोल्व करना है तो अपने मतलब कि इस जिस क्राइटेरिया में आपको लिखना होता है जिससे आपको अच्छे मार्क्स आए। देखो ये जो क्वेश्चंस है ना वो बेसिकली सॉल्व तो आपका बीपीटी थ्योरम से ही होंगे, तो आपको पहले क्या आनी चाहिए, बीपीटी थ्योरम आनी चाहिए। अब बीपीटी थ्योरम के लिए आपको क्या हो उसको समझना पड़ेगा, उसको समझने के लिए आपको मेरे चैनल पे जाना पड़ेगा और देखनी पड़ेगी, समझ में आ जाएगा। ज़्यादा हार्ड नहीं है, आसान है और मैंने समझाई भी अच्छे से, तो देख लेना। देखो साथ साथ में डायग्राम भी मिट गया ये हमारा, दोबारा से बना देते हैं कंप्लीट करके। A B C and D, यहाँ पे एम है और यहाँ एल है, सॉरी एन है, ठीक है। देखो अब क्या करना है, क्वेश्चन में जो जो गिवन है, क्या क्या गिवन है पहले वो लिख लो। गिवन, गिवन क्या है हमें क्वेश्चन में कि जो एल एम है वो सी बी के पैरेलल है एंड एल एम जो है, सॉरी यहाँ पे जो एल एन आएगा, एल एन है वो एल एन है वो सी डी के पैरेलल है, ये हमें गिवन है, ठीक है। अब हमें प्रूफ क्या करना है, प्रूफ हमें करना है कि ए एम बाय में A B is equal to में ए एन बाय में ए डी। अब देखो ट्राइंगल दो दिए गए थे ना, तो पहले हम ट्राइंगल अकॉर्डिंग टू बीपीटी ही करेंगे हम, ठीक है। तो अब क्या है, गिवन that लिखते जाना, देखो अपनी खुद से स्टेटमेंट बनाना सीख लो, क्योंकि जो बोर्ड्स में है ना देखते हैं ना वो यही देखते हैं कि किस तरह से बच्चे ने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है। अटेम्प्टिंग के वो ज़्यादा मार्क्स देते हैं, मतलब कि ज़्यादा नहीं बट जितने मार्क्स का क्वेश्चन उतना है तो दे ही गई। बाकी अगर आप अटेम्प्टिंग अच्छे से नहीं करोगे, समझाओगे नहीं कि हाँ भाई यहाँ पे मैंने ये किया है, यहाँ पे ये किया है, तो मार्क्स मिलने मुश्किल ही है। Given that in triangle A B C, triangle A B C कौन सा था, ऊपर वाला, उसमें एल एम पैरेलल है सी बी के। देखो मैं दिखा दूँ, इस ट्राइंगल में देखो, इस वाले में ये एल एम जो है वो सी बी के पैरेलल है, ठीक है। और अब देखो क्या करना है, अब इन दोनों का रेशियोज रख लिया हमने, ए एम बाय में ए बी, उस ट्राइंगल में सिर्फ ए एल बाय में ए सी। देखो वो ट्राइंगल कैसे बन रहा था, ऐसे था ना, ऊपर वाला ही बना रही हूँ मैं सिर्फ, क्योंकि इसमें सिर्फ हम वही ट्राइंगल ले रहे हैं ए बी सी, ठीक है। और यहाँ पे था हमारा एम, यहाँ था एल, तो इनका रख लिया ए एम बाय में ए बी, इस लाइन का रेशियो रख लिया, ठीक है। ये हमारे पास बन गई इक्वेशन वन। अब दूसरा ट्रायंगल ले लेते हैं, in triangle ए डी सी, उसमें क्या बोला कि ए एल एन जो है वो सी डी के पैरेलल है, उसका भी डायग्राम बना लेते हैं। वो भी, ये भी हमें किसके अकॉर्डिंग करनी है, सारे क्वेश्चन जो है जो 6.2 में वो बीपीटी के थ्रू ही होंगे, बीपीटी की हेल्प से ही होंगे आपके। देखो अब कैसे नीचे का ट्रायंगल बना लेते हैं। नीचे का ट्रायंगल कैसे था, ऐसे, ठीक है। अब क्या है ये ऐसे बना दिया, A L L N and C D, ठीक है। इनका रेशियो, रेशियो रख लो, ए एन बाय में A D is equal to A L by में ए सी, ठीक है। ये रख लिया, ये क्या हो गया हमारे पास, इक्वेशन 2 बन गई। अब दोनों इक्वेशन को एक दूसरे के साइड में रखो, ए एम बाय में A B is equal to में ए एल बाय में ए सी, और दूसरी इक्वेशन क्या आई थी, ए एम बाय में A D is equal to A L by में ए सी। समझे ना कैसे कट हो गया, सेम था तो बचा क्या हमारे पास, ए एम बाय में ए डी ए एल बाय में ए सी, ये हमारे पास आ गया था, ये हमारे पास कट हो गया, तो बचा क्या हमारे पास, ए एन बाय में ए डी, ये हमारे पास आ गया। फ्रॉम लिख भी देना equation 1 and 2, hence, hence prove. जैसा कि मैंने कहा था ये लिखने में बहुत मज़ा आता है क्योंकि यहाँ पे जो है हमारा क्वेश्चन कंप्लीट, कंप्लीट मत लिख देना, बस लिखना हेंस प्रूव, ठीक है। अगर आपको एक क्वेश्चन समझ में आया हो तो like the video and subscribe my channel. और मैं दोबारा से बहुत बता रही हूँ कि बीपीटी की वीडियो मैंने बना रखी है, ये एक्सरसाइज है जो बीपीटी से ही होगी, बीपीटी थ्योरम से, तो आपको पता होनी चाहिए, तो उसको समझने के लिए मेरे चैनल पे जाओ और देखो वीडियो। Thank you.